हेलो हाय बच्चों, welcome back to my channel begin with Niraj. और मैं आपके लिए क्वेश्चंस लेके आई हूँ Chemistry के स्टेट ऑफ मैटर। ये आपका I think मुझे लगता है फोर्थ चैप्टर होगा Chemistry का, जिसमें गैसेस एंड लिक्विड पूरा दे रखा है। तो आप बोल रहे थे मेरे से मैम chapter wise करा दो हमें। chapter wise में आपके लिए डेली सीरीज़ आ रही है, chapter wise chapter wise series चल रही है आपकी, डेली मैं कराती हूँ, ठीक है। तो आप क्या करें, आप सिर्फ बताते रहें मुझे मैम कि ये, हाँ एक बच्चा मेरे से पूछ रहा था कि क्वेश्चन कहाँ से लाते हो मैम, तो मेरे पास में बेटा बुक्सें हैं, उनसे मैं आपके क्वेश्चंस को पिकअप करती हूँ कि आपके लेवल के जो क्वेश्चंस हैं वो कौन से हो सकते हैं, तो वो मैं टाइप करती हूँ, उसके बाद में फिर मैं आपको प्रोवाइड करवाती हूँ, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लग रहे हैं कि हाँ इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि मैम इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो मुझे एक आइडिया हो जाता है कि हाँ मैं सही जा रही हूँ, ठीक है। और उसके बाद में मैं आपको बताती हूँ कि जैसे आपने कोई भी चैप्टर कंप्लीट कर लिया, जैसे मैं नेक्स्ट चैप्टर लेके आती हूँ स्टेट ऑफ मैटर, जैसे आप समझोगे कि ना सीक्वेंस वाइज करा रही हूँ मैं चैप्टर्स को, ठीक है। तो आपको सीक्वेंस वाइज जो Chemistry की सीक्वेंस है उसी पे जाना है और चैप्टर्स की सारी जो है रिवाइज़ करना है सारे चैप्टर्स को, उसके बाद में आपको क्वेश्चंस अटैम्प्ट करने हैं, ठीक है। अगर ये क्वेश्चंस मैं करा रही हूँ तो आपको सबसे पहले अपना जो क्वेश्चन जो चैप्टर है वो रिवाइज़ करके आना है, उसके बाद में यहाँ पे क्वेश्चन को प्रैक्टिस करना है, ओके, ठीक है। चलो हम स्टार्ट कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, the dimension of pressure are same as that of, ठीक है। तो आपको पूछा है डायमेंशंस ऑफ प्रेशर, प्रेशर की डायमेंशंस पूछी है वो कैसे होगी। तो बेटा जैसे कि आप जानते हो कि जो डायरेक्ट भी निकाल सकते हो आप, तो प्रेशर इक्वल टू कितना होता है, फोर्स अपॉन एरिया होता है, ठीक है, एरिया होता है, ये होता है pressure equal to directly formula. लेकिन आपको यहाँ पे जो ऑप्शन है वो दे रखा है एनर्जी पर वॉल्यूम, तो एनर्जी पर वॉल्यूम कैसे निकलेगा वो मैं आपको बता दे रही हूँ कैसे निकलना है। आप बोल रहे थे मैम कॉन्सेप्ट भी प्लीज़ क्लियर कर, कर दिया करिए, तो मैं आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर दूँगी, ठीक है। अभी देखो आपका जो ऑप्शन कौन सा सही है, आपका ऑप्शन है हमारा सेकेंड ऑप्शन। तो देखो इसी से फोर्स से और एरिया से निकाल ले रहे हैं। तो देखो फोर्स, फोर्स क्या होता है, फोर्स सबसे पहले लिखो आप, तो फोर्स होता है हमारा प्रेशर इक्वल्स टू फोर्स लिखेंगे आप, तो फोर्स होता है हमारा अम, तो देखिए अगर हम, हम यहाँ पे ऊपर नीचे डिस्प्लेसमेंट का वो कर दे देंगे, वो कर देंगे, फोर्स में भी डिस्प्लेसमेंट का वो कर देंगे हम इनटू, और नीचे एरिया है जो आपका ए से डिनोट कर रही हूँ मैं, उसमें भी डिस्प्लेसमेंट का आप इंटू कर देंगे, तो क्या हो जाएगा देखिए ये फोर्स ऊपर नीचे हो गया तो इसमें कट कट करके एफ अपॉन ए ही आ जाएगा। तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है आपका वर्क होता है, अगर आपने डायमेंशन पढ़ा हो चैप्टर, ठीक है। उसके बाद में जो एरिया इंटू डिस्प्लेसमेंट अगर हम ऐड करेंगे तो वो क्या हो जाएगा बेटा, वॉल्यूम हो जाएगा आपका। उसके बाद में देखिए और वर्क और अपॉन वॉल्यूम है, ठीक है। उसके बाद में अगर आप वर्क को हमने देखा होगा कि वर्क की और एनर्जी की जो डायमेंशन होती है वो सेम ही होती है, तो वर्क को हम एनर्जी लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं, तो वर्क को हम इक्वल्स टू में एनर्जी लिख सकते हैं, एनर्जी, ठीक है। और एनर्जी लिख सकते हैं जब वर्क को, तो जो नीचे वॉल्यूम है वो वॉल्यूम एज इट इज़ रहेगा। तो आपका ऑप्शन आ गया कि नहीं आ गया, energy per unit volume, second option आपका आ गया कि नहीं आ गया, ठीक है। तो ऐसे आप निकाल सकते हो कि ऐसे ही ये इसका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप, नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो आपका सेकंड क्वेश्चन है value of universal gas constant R depends upon. तो जो वैल्यू होती है किसकी, आर कांस्टेंट की, आपने देखा होगा आर की, आर की बहुत सारी वैल्यूज़ होती हैं। तो इसका जो किस पे डिपेंड करता है वो नन ऑफ दीज, इनमें से चारों ऑप्शन में से किसी पे भी वो डिपेंड नहीं करता है आर की वैल्यू, तो नन ऑफ दीज इसका ऑप्शन हो जाएगा। मैं आर की वैल्यूज़ आपको बता दे रही हूँ कौन सी कौन सी होती हैं। तो देखो अगर आप यूनिवर्सल कांस्टेंट की वैल्यूज़ पढ़ेंगे तो आपको चार वैल्यूज़ मिलेंगी। पहली होती है zero point zero eight two one, और आपको सबसे पहले क्या लिखना है, पर मोल पर केल्विन लिखना है, ठीक है, पर मोल और पर केल्विन ये लिख लेना है। उसके बाद में सारी चीज़ों में पर मोल पर केल्विन लिख लेना है। उसके बाद में देखिए, उसके बाद में आप देखिए यहाँ पे पर मोल पर केल्विन लिखना ही है। उसके बाद में लीटर और एटमॉस्फेयर भी आ जाएगा, वैल्यू हो जाएगी ये, ठीक है। उसके बाद में देखिए नेक्स्ट जो वैल्यू होती है आर की, वो मैं आपके सामने लिख दे रही हूँ। आर है यहाँ पे, आप लिखेंगे एट पॉइंट थ्री वन, ठीक है, into ten to the power seven, ठीक है, अर्ज, अर्ज, उसके बाद में पर मोल पर केल्विन तो आपको लिखना ही है हर एक चीज़ में, हर एक में आपको ये लिखना है, ठीक है। नेक्स्ट वैल्यू हो जाएगी आपकी आर की eight point three one joule में लिखना चाहोगे तो जूल पर मोल पर केल्विन, आपको मैंने बताया ना पर मोल पर केल्विन तो हर एक में लिखना है, तो ये हो गया पर केल्विन। अब ये वाली जो वैल्यू है बेटा वो एम के एस की वैल्यू है, और जो ये वाली वैल्यू है वो है आपकी सी जी एस पद्धति में, ठीक है, ये वाली वैल्यू सेकंड वाली, थर्ड वाली हो गई, फोर्थ वाली और होती है कैलोरी में, तो कैलोरी में जो आर की वैल्यू होती है बेटा वो टू होती है, टू कैलोरी और पर मोल पर केल्विन, पर मोल पर केल्विन। ये आपकी चार वैल्यूज़ होती हैं किसमें, जो आपका वैल्यू होती है गैस कांस्टेंट की, जो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट होता है उसकी, ठीक है। अभी आपको ये सारी वैल्यू, चारों वैल्यू लिख लेनी है अपने किस पे, नोटबुक पे। उसके बाद में आपको ये रिवाइज करते रहना है मल्टीपल टाइम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, देखो थर्ड ऑप्शन आपने पूछ लिया क्वेश्चन ने, the correct value of gas constant R is closed. तो आपने पूछा है कि करेक्ट वैल्यू क्या होगी आर कांस्टेंट की, वो पूछी है उन्होंने। तो आपको मैंने जैसे बताया कि आर की फर्स्ट ही वैल्यू क्या बताई थी मैंने, पॉइंट ज़ीरो eight two one litre A T M, ठीक है, litre A T M पर मोल पर केल्विन। ये बताया था मैंने, ये बताया था आपको। तो आपकी इसमें बताइए कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें मुझे फर्स्ट ऑप्शन ही सही दिख रहा है कि point zero eight two litre A T M पर मोल पर केल्विन, आपका ये वैल्यू है वो सही हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में देखिए द डेंसिटी ऑफ मीथेन, आप किसकी डेंसिटी पूछिए बेटा, मीथेन की डेंसिटी पूछी है। उन्होंने प्रेशर दे रखा है two A M, two A T M और टेम्परेचर दे रखा है ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो आपको सबसे पहले आपको क्या दे रखा है वो लिखिए, तो पी इक्वल्स टू दे रखा है आपको टू ए टी एम, ठीक है, ये पी की वैल्यू दे रखी है। उसके बाद में जो टी है वो रखी है आपको ट्वेंटी सेवन और प्लस टू सेवेंटी थ्री करते हैं, आपको याद हो डिग्री सेल्सियस को केल्विन में बदलने के लिए। तो इसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो थ्री हंड्रेड के हो जाएगी, ठीक है, थ्री हंड्रेड केल्विन हो जाएगी। अब देखो अब हमें क्या है, सबसे पहले डेंसिटी निकाल दी कि डेंसिटी कैसे निकालना है। तो मीथेन की डेंसिटी आप फॉर्मूला में लगाना है तो फॉर्मूला बेस्ड है। देखो फॉर्मूला कैसे निकालेंगे, फॉर्मूला ऐसे निकाल लेंगे। देखिए मैं बता दे रही हूँ मैं आपको यहाँ पे एकदम फ्रंट में कि आपको फॉर्मूला कैसे निकालना है। तो फॉर्मूला आपको ऐसे निकालना है जैसे आपने पढ़ा होगा, जैसे कि आपने पढ़ा होगा बेटा कि P V equals to N R T. आपने आइडियल इक्वेशन तो पढ़ी होगी ना, गैस इक्वेशन है जो आइडियल गैस इक्वेशन, तो ये आइडियल गैस इक्वेशन है P V equal to N R T, आपको ये भी याद रखना है। उसके बाद देखो कैसे निकालना है, आप डेंसिटी कैसे निकालेंगे हम ये देखना आप। तो हम एन को क्या लिखते हैं बेटा, given weight upon molecular weight लिखते हैं, ठीक है। तो गिवन वेट यहाँ पे लिख लेंगे और मॉलिकुलर वेट यहाँ पे लिख लेंगे। मतलब जो गिवन वेट है वो मैंने स्मॉल एम से लिखा है और जो आपका मॉलिकुलर वेट होता है वो आपका लिखा है मैंने कैपिटल एम से। R T as it is छोड़ देंगे और यहाँ पे पी और वी लिख देंगे, ठीक है। अब आपने देखो डेंसिटी इक्वल टू पढ़ा होगा एम अपॉन वी, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है आपने? Density equal to mass upon volume होता है या नहीं होता है? ठीक है, होता है। अब आपको क्या करना है, हेरा फेरी करनी है थोड़ी इधर उधर। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे जो है वैल्यू, यहाँ पे जो एम है बड़ी वाली इधर ले आएंगे। तो देखो एम इधर आ गई हमारी बड़ी वाली, और जो वी है वो बड़ी वाली एम की जगह पे पहुंच जाएगा। तो एम अपॉन वी आर और टी, ये हो गया, ठीक है। उसके बाद में मैंने जैसे कि आपको बताया है कि density equal to M upon V होता है, तो यहाँ पे P M equals to density छोटी डी से रिप्रेजेंट कर देंगे और R T as it is रहेगा। अब आपकी जो वैल्यू है, जो क्वेश्चन है उसकी वैल्यूज दे रखी हैं वो हम लिख लेते हैं। तो वैल्यू है आपकी पी इक्वल्स टू टू और टी इक्वल्स टू थ्री हंड्रेड, इतना दे रखा है ना। और मीथेन का जो मॉलिकुलर वेट है वो निकाल सकते हो। तो मीथेन होता है सी एच फोर और उसका जो मॉलिकुलर वेट होता है वो क्या होता है बेटा, मॉलिकुलर वेट हो जाएगा इसका बारह होते हैं आपके मॉलिक्यूल एट, उसमें ट्वेल्व में, तो बारह हो जाएंगे कार्बन के और चार इसके हैं एच के, तो फोर हो जाएंगे। तो ये प्लस करने के बाद में कितना हो जाएगा, सिक्सटीन।
ओके, तो अब क्या बेटा आपकी वैल्यू जो पुट कर देंगे, तो पी आपका दे रखा है टू, एम दे रखा है आपका सिक्सटीन इंटू में इक्वल्स टू जो डी की वैल्यू है, डेंसिटी तो हमें निकालनी है, आर की वैल्यू मैंने बताई थी आपको point zero eight two one और इंटू जो टी की वैल्यू है वो थ्री हंड्रेड है। तो आपका जब आप सॉल्व करोगे तो सॉल्व कैसे करना है, डी इक्वल्स टू निकाल लेंगे आप, डी इधर आ जाएगी, इधर ही रह जाएगी आपकी, तो two into sixteen upon point zero eight two one और थ्री हंड्रेड नीचे आ जाएगा। उसके बाद में जो आपकी वैल्यू आ जाएगी वो आपकी वैल्यू आएगी वन पॉइंट थ्री ग्राम पर लीटर, ये आपकी वैल्यू आ जाएगी। तो हम ऑप्शंस को मैच कर ले रहे हैं। ऑप्शंस को मैच करने के बाद में देखिए ऑप्शंस को मैच करेंगे हम, तो इसमें जो ऑप्शन है आपका वो है, देखिए आपका थर्ड ऑप्शन हम मुझे सही लग रहा है, तो थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ग्राम पर लीटर। उसके बाद हम देखिए आपका जो क्वेश्चन है फाइव में फाइव क्वेश्चन बोल रहा है आपसे select the correct statement in the gas equation P V equal to N R T. तो इसमें आपको सिलेक्ट करनी है, करेक्ट स्टेटमेंट सेलेक्ट करना है और P V equal to N R T सही होना चाहिए। तो N is the number of molecules of a gas, गलत है। N moles of the gas have a volume V, हाँ बी, आपका जो बी ऑप्शन है वो मुझे सही लग रहा है, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए सिक्स क्वेश्चन आपका, equal volume of gases at the same temperature and pressure contain equal number of particles, this statement is directly consequence to. तो ये वाला जो स्टेटमेंट किसने दिया था, कितने नंबर थे देखो आपके, volume of gases same temperature, equal जो वॉल्यूम होगा गैस का वो सेम टेम्परेचर पे होगा और प्रेशर का भी जो इक्वल वॉल्यूम होगा वो सेम नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे होगा। तो वो किसका है बेटा, वो आइडियल गैस इक्वेशन है कि इसमें ही आपके equal volume of gases at same temperature and pressure contain equal number of particles, ये उन्होंने आइडियल गैस इक्वेशन में ये देखा है। अगर आप देखोगे तो आप इजीली डेफिनेशन पढ़ लोगे कि आइडियल गैस इक्वेशन की है ये। सेवन क्वेश्चन आपका, use of hot air balloon in in sports and meteorological observations in an application of. तो ये किसने दिया था बेटा, ये आपके चार्ल्स ने दिया था, चार्ल्स ने बोला था ये, ठीक है, आपका फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर आपका एट्थ ऑप्शन, एट्थ क्वेश्चन है, helium atom is twice times heavier than a hydrogen. आपको पता है कि हीलियम एटम क्या होता है, ट्वाइस टाइम टू होता है हमारा हीलियम का, और आपका जो हाइड्रोजन का होता है बेटा वो होता है वन। तो ट्वाइस टाइम क्या है, हैवियर देन हाइड्रोजन से मॉलिक्यूल से, एट टू नाइन्टी एट के मतलब केल्विन टेम्परेचर दे रखा है। The average kinetic energy of helium क्या होगी, तो two times that of hydrogen molecule या फिर same as that of hydrogen molecule या फिर four times that of hydrogen molecule या फिर half that of hydrogen molecule. तो इसकी जो वैल्यू है वो आपकी वैल्यू हो जाएगी बेटा same as that of hydrogen molecule. तो आपका जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, if the four tube of a car are filled to the same pressure with N two, O two, H two and helium separately, ठीक है, then which one will be filled first. तो सबसे पहले आप किसको फर्स्ट, फर्स्टली आप फिल करेंगे, जैसे आप कार में फिल कर रहे हो सेम प्रेशर पे नाइट्रोजन गैस को भी, ऑक्सीजन गैस को भी और हाइड्रोजन को भी, और सेपरेटली आप हीलियम को भी। तो सबसे पहले आप किसको भरेंगे, फिल करेंगे। तो आपका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा एच टू। आप सबसे पहले किसको भरोगे, हाइड्रोजन गैस को आप फिल करोगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका triple point of water is, तो ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर पूछा है, उसका ट्रिपल पॉइंट ऑफ वाटर का जो टेम्परेचर होता है होता है टू सेवेंटी थ्री के, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वेट ऑफ मीथेन, ठीक है, आपका जो मीथेन है सी एच फोर, तो उन्होंने दे रखा है वॉल्यूम और दे रखा है आपका प्रेशर, उसके बाद में दे रखा है आपका टेम्परेचर। तो देखो जैसे कि आपने आइडियल इक्वेशन पढ़ा था P V equals to N R T, ये पढ़ा था आपने। तो इसमें सबसे पहले देखो आपको करना क्या है इसमें कि एन आपके मोल्स, तो मोल्स को हम given weight upon molecular weight लिखते हैं या नहीं लिखते हैं, लिखते हैं आराम से। उसके बाद में देखिए आपको पूछा क्या है, वेट ही पूछा है आपको, ठीक है, वेट पूछा है तो गिवन वेट पूछा है आपसे। मॉलिकुलर वेट हमें पता चल जाएगा किससे कि सी एच फोर का जो मॉलिकुलर वेट हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा सिक्सटीन, जैसे कि मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में आपको, लास्ट क्वेश्चन में आपको बताया था। तो एम की बड़ी, बड़ी वाली जो एम है उसकी वैल्यू हमारे पास सिक्सटीन है और आर की वैल्यू, वैल्यू आपको एज इट इज़ रखनी है, ठीक है। तो बाकी सबकी वैल्यू दे रखी है इन्होंने, तो हम कैसे रखेंगे देखिए यहाँ पे पी की वैल्यू रख ली, सब डायरेक्ट रख दे रही मैं। पी की वैल्यू आपकी दे रखी है सिक्सटीन इंटू वी की वैल्यू दे रखी है नाइन इक्वल्स टू जो एम है वो हमें निकालनी है और एम यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर ले रहे हैं जो कैपिटल एम है वो, तो कैपिटल एम की कितनी वैल्यू है सिक्सटीन, ठीक है। उसके बाद में जो एम निकालनी है हमें, आर की वैल्यू आप रखनी है zero eight two one into जो आपकी टी है वो twenty seven two seventy three में आप प्लस करेंगे तो आपका आ जाएगा थ्री हंड्रेड केल्विन, ठीक है। जो आपकी वैल्यू इससे निकाल के आ जाएगी मास की, वो वैल्यू आ जाएगी बेटा, निकालेंगे आप तो इसकी वैल्यू आ जाएगी आपकी nine three point five gram, मतलब सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आइडियल गैस इक्वेशन बताइए। मैंने जब दो बार बता दिया आपको ऊपर कि आइडियल गैस इक्वेशन क्या होता है, तो आइडियल गैस इक्वेशन होता है बेटा P V equal to N R T, ठीक है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ओके, नीचे भी देख लेते हैं हम क्या होगा। तो नीचे का जो है P V M equal to R T, ये थोड़ा सा मुझे दूसरी वंडरवॉल इक्वेशन वाला लग रहा है। उसके बाद में थर्ड ऑप्शन देखिए आप, V equal to N R T by P, तो ये आप ऐसे भी तो निकाल सकते हो। मुझे आपका मुझे ऑप्शन सही लग रहा है, थर्ड भी ऑप्शन सही लग रहा है मुझे, ठीक है। तो देखिए तो कैसे निकाला है ये, V equals to P नीचे पहुंचा दिया है इसके, तो N R T upon P. तो आपका जो फर्स्ट एंड सेकंड ऑप्शन सही लग रहा है मुझे, तो इसमें both one and first, one and third option सही हो जाएंगे। उसके बाद में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है the correct relationship between P, C P and C V for an ideal gas is. तो इसका जो वैल्यू होती है, करेक्ट रिलेशनशिप होता है इनके बीच का, वो होता है C P minus C V equal to R. तो आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the root mean square velocity of an ideal gas at constant pressure varies with density D S. तो बेटा ये क्या था आपका, ये जो रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है वो क्या है, रेट ऑफ डिफ्यूजन भी बोलते हैं उसे हम, रेट ऑफ डिफ्यूजन, डिफ्यूजन, ठीक है, रेट ऑफ डिफ्यूजन भी बोलते हैं और आर से इसे डिनोट करते हैं। तो इसकी जो वैल्यू होती है R equals to one upon root D, ये वैल्यू होती है। तो आपकी जिसमें कौन सा जो ऑप्शन मैच कर रहा है वो आपका फोर्थ ऑप्शन मैच कर रहा है, वन अपॉन रूट डी, ठीक है, ये आप याद रखना रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। अगर आपको वैसे दे रखा हो कि आपको वैल्यू दे रखी हो जैसे डेंसिटी वन, डेंसिटी टू या फिर मास वन, मास टू, तो आप ऐसे निकाल सकते हो। जैसे डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, देखो density equal to mass upon volume होता है या नहीं होता है, तो जैसे डेंसिटी होगा वैसे ही, अ, आपका मास हो जाएगा। तो आप ऐसे निकाल सकते हो R one upon R two, अगर वैल्यूज दे रखी हो आपके क्वेश्चन में तो, ठीक है। अंडर रूट में आप लिखोगे D two upon D one, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है वो, ठीक है। और आप, आप मास भी लिखोगे तो मास का भी अगर देखो ये है डायरेक्टली प्रोपोर्शनली, तो हाँ यहाँ पे हम क्या लिख लेंगे अंडर रूट में M two as it is M two upon M one, ऐसे लिख लेंगे, ठीक है। वॉल्यूम आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा तो वॉल्यूम हो जाएगा V one upon V two, ठीक है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ग्राम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। तो बेटा ये ग्राम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन क्या है, यही है रेट ऑफ डिफ्यूजन, इसी को बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि ये ग्राम ने दिया था जिन्होंने, तो हमने ये क्वेश्चन पूछ लिया है कि ग्राम लॉ ऑफ डिफ्यूजन किसने दिया था, इसमें क्या था, तो वो था बेटा जैसे कि मैंने आपको बताया R equals to one upon root D, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो कि R is inversely proportional to one upon root में डी, ठीक है। तो आप बोलोगे क्या इसका inversely proportional to the square root of its density, ठीक है। आपकी जो फर्स्ट वैल्यू है वो सही हो जाएगी, फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। फिर सेवनटीन क्वेश्चन है मॉलिकुलर मास इक्वल्स टू, तो मॉलिकुलर मास इक्वल्स टू होता है बेटा, जैसे अगर हम लिखते हैं मॉलिकुलर मास, यहाँ पे मॉलिकुलर मास इक्वल्स टू होता है टू इंटू वेपर डेंसिटी, ठीक है, ऐसे लिखेंगे आप। तो आपका कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है इसमें, थ्री इंटू वेपर डेंसिटी गलत है, टू इंटू वेपर डेंसिटी ये सही है, उसके बाद में वेपर डेंसिटी, उसके बाद में two into rate of diffusion, तो आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी वैल्यू, तो आपको पता है तीन वैल्यूज होती हैं, देखो एक होता है C R M S root mean square, एक होता है एम पी और एक होता है आई थिंक एवरेज वेलोसिटी, ठीक है। तो ये क्या होती हैं आपकी मॉलिकुलर वेलोसिटीज़ होती हैं। इसमें जो आर एम एस वाली वैल्यू होती है वो होती है बेटा आपकी थ्री R T upon M, वो भी किसमें है, अंडर रूट में, ठीक है। यहाँ पे थ्री है बेटा ये। उसके बाद में जो आपकी मोस्ट प्रोबेबल वैल्यू होती है वो होती है अंडर रूट में two R T upon M, ठीक है। उसके बाद में जो एवरेज वैल्यू होती है, एवरेज की होती है बेटा आपकी, बता देती हूँ मैं आपको, three R T upon M. तो आपका जो वैल्यू हो जाएगा three R T R T upon M, ठीक है, ये वैल्यू हो जाती है आपकी। ये भी अंडर रूट में ही है बेटा, ठीक है, वैसे विदाउट अंडर रूट की कोई भी वैल्यू नहीं है इसमें। तो ये मॉलिकुलर वेलोसिटीज़ हैं आपको, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना, ठीक है। सबसे जो बड़ी वैल्यू होती है वो होती है, देखो मैं यहाँ पर लिख दे रही हूँ, जैसे सी सी एम पी, ठीक है, सबसे बड़ी इसकी वैल्यू होती है, सॉरी सबसे छोटी होती है बेटा ये तो, वन मिनट, इसकी जो वैल्यू होती है बेटा वो सबसे छोटी होती है, ठीक है, सबसे छोटी होती है इसकी वैल्यू, सबसे छोटी होती है। उसके बाद में जो आपकी वैल्यू होती है वो होती है आपकी सी एवरेज की, और उसके बाद में होती है सबसे ज़्यादा बड़ी होती है सी आर एम एस की, ठीक है। एवरेज और मॉलिकुलर, जो मॉलिकुलर आपका क्या है, मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी सबसे कम, उसके उससे ज़्यादा होती है एवरेज की, उससे ज़्यादा होती है आर एम एस की, तो सबसे ज़्यादा होती है आर एम एस की वैल्यू। तो इसमें पूछा है आपसे कि मोस्ट प्रोबेबल जो वेलोसिटी होती है उसकी वैल्यू क्या होती है, तो मैंने जैसे कि आपको बताया two R T upon M सबसे ऊपर जो सेकेंड ऑप्शन है, सेकेंड में जो बताया था मैंने आपको ये वाला, तो two R T by M, तो अंडर रूट में ही सारी वैल्यू है, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन के नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वंडरवाल इक्वेशन क्या होता है। वंडरवाल इक्वेशन आपको पता होगा, जैसे कि कि P plus A Y V square और कोष्टक में बंद करने में आपने वी है उसका मतलब आर टी है, तो ये वैल्यू हो जाएगी। फिर ट्वेंटी है आपका रिलेशन, जो relation between three critical temperature, तो थ्री क्रिटिकल टेम्परेचर आपके पास में होते हैं, देखो critical pressure, critical temperature, critical volume, देखो क्रिटिकल प्रेशर, क्रिटिकल वॉल्यूम और क्रिटिकल टेम्परेचर, ये तीन वैल्यूज़ होती हैं, तो इनका रिलेशन निकालना है बीच में। जब रिलेशन निकालते हैं तो रिलेशन निकलता है P C V C upon R T C equals to three by eight, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much for watching my take care, और आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। बाय।